प्रवेश कर जाएंगे नक्षत्र स्वामी सूर्य देव है कृतिका नक्षत्र के जन्मे जातक तेजस्वी, विद्वान, विद्या प्रेमी और सारीरिक रूप से मजबूत रिष्ट पुष्ट शरीर वाले होते हैं ऐसे जातक निरंतर, प्रगतिशील नियंतित करने की अभूत पुरु छमता प्रतियोगी भावना और तर्क करने में निकूड होते हैं ऐसे जातक प्रसिद्धी पाने वाले कानून का आदर करने वाले और उच्चा विलासी भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा सूर्य और चंद्रमा आज भी मेश रासी में रातरी 8 वजे तक चलते रहेंगे तब पस्चात ब्रिश रासी में प्रवेश कर जाएंगे दोपहर तक चंद्रमा सुक्र के नक्षत्र में रहेंगे तब पस्चात सूर्य के नक्षत्र में चलते रहेंगे अतह प्रतेक जात्कों पर सुक्र और सूरी के नक्षत्रों का मिला जूला प्रभाव पढ़ता रहेगा मेश राशी के जात्कों के लिए आत्मिस्वास और कारे चमता बढ़ी रहेगी रचनादम क्रिया सीलता और वाणी की तेजा स्विता में बृध्धी होगी धनला फ्रचुर मात्रा में संभावित है नई कार्योजनाओं की निरंतर्ता बनी रहेगी मगर सार्थक प्रयासों में कमी आ सकती है और मा के स्वास्त की चिंता के साथ बैचारिक मद्भेद भी संभावित है मगर साजेदारी लाफदायक रहेगी और सासन सताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा विद्ध्याथियों को अध्येन अध्यापन में सफलता मिलेगी और प्रयास आर्थक होंगे वैवाहिक मामलों के लिए आजगादीन अनुकूल रहेगा ब्रिश रासिके जात्कों के कारेशित में रुकावट अनावस्य खर्च और अंचाही यात्रा की संभावना बनती है मगर दो पहर बाद अत्याथिक रियासिर्दा रचनात्मा प्रभृत्ती और सकारात्मा प्रयासों से आपके हर काम संभन होंगे नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनुकूल है आथिक लाव मन मुताविक मिलता रहेगा मगर कुछ योजनाओं के प्रस्ताव लागू होने में बिलंब की संभावना भी बनती है साजेदारी के कामों में मदद मिलेगी स्वास्त के प्रती चिंता संभावित है साजेदारी के लिए समय अनुकूल है अधिकारियों की प्रेरणा मिलती रहेगी पारिवारिक ताल मेल बना रहेगा नीजी संभन प्रगाड होंगे वैवाहि प्रस्ताओं में सफलता मिलेगी मगर दो पहर बात का समय अनावस्य खर्च, अंचाही यात्रा और स्वास संबंदी जटिलताओं का संकेत करता है विद्याथियों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा, शिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी, प्रयास जारी रखें करकराशिके जात्मों के लिए आर्थिक, सामाजिक और कारिछित से बल मिलेगा और मन मुताबिक सफलता मिलती जाएगी माता से भी आर्थिक सहयोग संभव है, प्रगति के मार्ग प्रसस्त होंगे, नई कार योजनाओं के लावदाय प्रस्ताव सामने आएंगे और आर्थिक पर सुद्रिड करने की मानसिक्ता बनी रहेगी पारिवारिक दायत की पूर्टी में आर्थिक निवेश संभव है, स्वास संभन्धी जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए पारिवारिक तालमेर में कमी और संतान संभन्धी चिंता संभावित है हाला कि बुजुर्गों का सहयोग और अधिकारियों की प्रेणा मिलती रहेगी विद्यातियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा सिच्छा प्रत्योगिता में प्रयास जारी रखें और वयवाहिक मामनों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा सिंग रासी के जात्कों के लिए दो पहर तक का समय रुके हुए कारियों को संपन कराने में सहयोग करेगा मगर दो पहर के बाद का समय कारे स्ष्ट में सहयोग जारी रखेगा documentary सहयोग जारी रखेगा आर उठ्थान की मानसिक्ता बनी रहेगी मगर कुछ कामों में विवाद या विरोध की संभावना भी बनती है विद्यातियों के लिए आज का दिन सहीयोगी रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता की उम्मीद बनती है और वयवाहिक मामले अनकूल रहेंगे कन्यारासि के जात्कों को आर्थिक और व्यावसाइक छेतर में मदद मिलेगी और भाग वस काम अच्छे होंगे निजी संबंधों में निकरता आएगी और पारिवारिक सुक सभाद में विद्धी होगी दोपार तक का समय स्वास संबंधी संवेदन सीलता और अंचाही यात्रा का संकेत करता है मगर दोपार के बाद का समय साजेदारी के कामों में लावधायक सिद्ध होगा नई कारी ओजनाव में सफलता मिलेगी और धार्मिक भावना में विद्धी होगी आठिक लावमन मताविक बना रहेगा विद्ध्यातियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा अध्यान अभ्यापन में प्रयास जारी रखें और व्यवाहिक मामलों के लिए शाम का समय अनुकूल रहेगा तुला राशी वाले जातकों के अध्रिष्चा सक्ती और आदमिश्वास में बिद्धी होगी, कारे छिदर में विकास होगा और नई कारियोजनाय सफल होगी साजेदारी लावडायक रहेगी और नए निवेश का योग बनता है संबंधित मामलों में छोटी यात्रा या प्रवास की इस्थिती संभावित है मगर दोपहर के बाद का समय स्वास संबंधि जटिलता हो मन मुताविक आर्थिक लाव के साथ-साथ अनावसक यात्रा के लिए भी संकेत करता है सासन सताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा नीजी संबंधों में निकटता आएगी और सास संबंधि आवसक साथ-धानी अभी भी रखनी चाहिए विद्यातियों के लिए प्रयास सार्थक होंगे अध्यापन में सफलता मिल सकती है और वाहन साथ-धानी से चलाएं ब्रिश्यक रासी वाले जात्मों के लिए कारिछित में बिस्तार होगा और अधिकारियों का सहयोग बरकरार रहेगा नई कारियोजनाओं में प्रतिनिधित करने का मौका मिलेगा और लावदायक प्रस्ताव सार्थक होंगे आर्थिक मामलों में आज का दिन सामानी रहेगा हाला कि दोपार के बाद का समय आपका उत्साह और रिच्छा सक्ती बढ़ाने वाला होगा मगर काम करने में और संतुष्टी भी महसूस होगी वैवाहिक मामलों के लिए साम का समय अनकूल रहेगा विद्याथियों को सफलता मिल सकती है अध्येन अध्यापन में प्रयास जारी रखें और मन में नकारत्मक विचारों को ना लाएं धनू राशिके जात्कों के लिए स्वास सम्बंदी सावधानी रखनी चाहिए ब्याथि के प्रयास ब्यावसाई का अरोध और विचारों में मतभेद का संकेत मिलता है हलाकि सकारत्मक प्रयास और जिठ इच्छा सक्ती बरकरार रहेगी और कारे चेत्र में मन लगेगा आथिक पक्ष मजबूत रहेगा मगर वाद विवाद और उल्याव के इस्थितियों से बचना चाहिए साम के बाद चन्द्रमा के इस्थिती छठमे भाव में नकारात्मक पिचारों को जन्मे देगी और इस्थितियों के अनुसार सामंजस से बिठा कर आज के दिन चलना चाहिए विद्याथियों के लिए आज का दिन अच्छा है शिक्षा प्रत्योगिता में सफलता संभावित है प्रयास जारी रखे मकर रासिके जात्कों को धैर्य और संयम से काम लेना चाहिए वानी पर नियंत्रन बनाए रखे कुटुम्रियों से कुछ परेशानी और मानसिक दबाव संभावित है मगर नेत्रित करने की छमता का विकास होगा और कुछ मामलों में उत्सा है कारी वर्जा में कमी के साथ साथ महत्पूर निर्णे लेने में गड़बड़ी या भ्रहम की इस्थिती का संकेत भी मिलता है सावधानी अपिर्चित है हाला कि कारे छेत की इंदिरंतरता बनी रहेगी और कामकाज सुचारू ढंक से पूरे होंगे और नई कारी वर्जनाओं में अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा संतान समंधि सुख समाचार मिल सकता है विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा और प्रयास तार्थक होगे कुम्बरासिके जात्कों के लिए नीजी सुख सुखधाओं में बिद्धी होगी और आवस्चक संसाधनों में निवेश का योग बनता है कारश्यत में चल रही जिम्मेदारी का निर्भान होता रहेगा और मानसिक संतुष्टी बनी रहेगी हाला कि नई कारी और इनाव में अधिकारीयों का सहियों कायम रहेगा धन सम्मंधी मामलों में आज का दिन सामाने रहेगा सम्यानुसार लावदायक प्रस्तावाते रहेंगे साजेदारी सफल रहेगी मगर ब्यावसाई कारियों में सावधानी अप्यक्षित है विद्यातियों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता संभावित है और वयवाहिक मामलों केलगी आज का भी ननकूल रहेगा मीन राशी के जातकों के लिए दिडिच्छा सक्ती बढ़ी रहेगी और अचनत्मक प्रयासों का दौर जारी रहेगा कारशेत की निरंतरता बनी रहेगी और आठिक लाव में सहयोग मिलेगा दोपहर के पहले का समय बौधिक सक्रियता, निजी संबत्ती में व्रिद्धी, रुकते हुए कामों और धन संबंदी मामलों में उपलब्धी का संकित देता है मगर स्वास संबंदी जटिलताओं पर भी ध्यान देना चाहिए संतान संबंदी चिंता में कमी आएगे और विद्ध्यार्थियों के लिए आज का दिन उत्सा आजनक रहेगा शिक्षा प्रत्योगिता में प्रयास जारी रखें और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा आज के लिए बस इतना ही, कल खिर में लेंगे, ओम नमाशिवायत